हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं natver chaudhary. जैसा कि आप सभी को पता है कि आज RPSC1stgrade exam 2018 गणित विषय का परिणाम आ चुका है, जो कि मैंने एक वीडियो के माध्यम से आपको कट ऑफ मार्क्स के बारे में बताया, लेकिन इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि फाइनल परिणाम और provisional परिणाम में कितना अंतर रहा, किस किस वर्ग में। सबसे पहले बात करते हैं जनरल वर्ग की। जनरल में जो फाइनल परिणाम रहा दो सौ बारह पॉइंट उन्यासी, मेल हो चाहे फीमेल हो, दोनों में इक्वल कट ऑफ गई है। provisional की बात करें तो एक सौ सत्तानवे पॉइंट उन्यासी कट ऑफ गई थी दोनों की ही, और अंतर की बात करें तो पंद्रह मार्क का अंतर आता है। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो एक सौ अट्ठासी पॉइंट पचानवे फाइनल में कट ऑफ गई है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो। provisional की बात करें एक सौ तिहत्तर पॉइंट चालीस गई थी, जबकि अंतर की बात करें पंद्रह पॉइंट पचपन का अंतर रहा है। उसके बाद आते हैं एससी कैटेगरी पर। एससी कैटेगरी में जो देखा गया मेल और फीमेल में एक सौ उनचास पॉइंट चौंतीस कट ऑफ गई है फाइनल में, जबकि provisional में बात करें तो एक सौ अड़तीस पॉइंट सत्तर मेल और एक सौ अड़तीस पॉइंट तैंतीस, यानी थोड़ा सा ही फर्क रहा था। यदि हम मेल को देखें तो दस पॉइंट चौंसठ का अंतर रहा था। और इसके बाद चलते हैं एसटी कैटेगरी। एसटी में एक सौ सैंतीस पॉइंट अठारह फाइनल कट ऑफ गई है, provisional में एक सौ तेईस पॉइंट उनतालीस कट ऑफ गई थी। अंतर की बात करें तेरह पॉइंट उन्यासी मार्क का अंतर रहा है। ओबीसी, ओबीसी में दो सौ पॉइंट सत्तासी कट ऑफ गई है, जबकि provisional में एक सौ नवासी पॉइंट इक्कीस मार्क थे। अंतर की बात करें तो बहुत कम अंतर रहा है। ओबीसी में देखने में आता है कि जो अंतर है वो थोड़ा सा ज़्यादा आता है, यानी पंद्रह, सोलह, सत्रह इस तरह एवरेज देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पर ओनली ग्यारह पॉइंट छियासठ का अंतर रहा है। एमबीसी की बात करें तो एमबीसी में एक सौ चौंसठ पॉइंट बारह कट ऑफ गई है, जबकि provisional में एक सौ चालीस पॉइंट जीरो छः कट ऑफ गई थी। अंतर की बात करें तो अंतर थोड़ा सा यहाँ विचलन करने वाला है, चौबीस पॉइंट जीरो छः मार्क का। एक्स सर्विसमैन चौरासी पॉइंट चौवन कट ऑफ रही है फाइनल, जबकि provisional में पचहत्तर पॉइंट पचहत्तर गई थी। अंतर की बात करें तो सबसे कम जो अंतर रहा है वो आठ पॉइंट उन्यासी का अंतर एक्स सर्विसमैन वर्ग के अंदर रहा है। पीएच कैटेगरी की बात करें तो एक सौ चार पॉइंट तीस कट ऑफ गई है, provisional में तिरासी पॉइंट इक्यासी कट ऑफ थी।
अंतर की बात करें बीस पॉइंट उनचास का अंतर रहा है। तो आप ओवरऑल देख सकते हैं कि आठ पॉइंट उन्यासी से लेकर और अंतिम जो अंतर रहा चौबीस पॉइंट जीरो छः का रहा, अर्थात ओवरऑल पंद्रह और बीस मार्क के आसपास अंतर रहा है। तो इस तरह ये गणित का मैंने आपको पूर्ण एनालिसिस बताया provisional cut off और फाइनल कट ऑफ के बारे में। तो उम्मीद करता हूँ काफ़ी भाई बहनों का इसमें सिलेक्शन हुआ है, क्योंकि आरपीएससी ने एक सौ तिरानवे कैंडिडेटों को सफल घोषित किया है। अब कब काउंसलिंग होती है उसके बारे में क्या अपडेट रहती है समय समय पर आपको अवगत कराया जाएगा। और अब जो काउंसलिंग होगी निदेशक स्तर पर होगी, जहां पर आप सभी को बुलाया जाएगा। लेकिन फ़िलहाल सभी के लिए हार्दिक शुभकामनाएं जिस भी भाई बहन का सिलेक्शन हुआ है। इसी के साथ मैं विदा लेता हूं। धन्यवाद।